दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम जानेंगे कि कोई भी voter id card ये ओरिजिनल है या Fake है, आप इसको कैसे चेक कर सकते हैं। क्योंकि दोस्तों अभी मार्केट पर इस तरह का बहुत सारा फ्रॉड चल रहा है, जो कि एक बंदे का voter id card है, इसको एडिट करके दूसरा बंदा भी यूज़ कर रहा है, ठीक है। तो इसी तरह का दोस्तों अगर कोई भी डुप्लीकेट चीज़ें होगा तो वो आपको पता चल जाएगा। सिर्फ आप अपना voter id card का जो नंबर है उस नंबर को आप टाइप करेंगे और आपको पूरा डिटेल्स देखने को मिल जाएगा कि ये जो voter id card है ये किसके नाम पर है, इसका फादर नेम क्या है, इसका पोलिंग स्टेशन कहाँ है, यानी कि कंप्लीट डिटेल्स आपको देखने को मिल जाएगा, ठीक है। और दूसरा ये भी एक यहाँ पर फ़ायदा होने वाला है कि अगर आप वोट डालने जाते हैं तो यहाँ पर आपको एक स्लिप की ज़रूरत पड़ती है जहाँ पर आपका पोलिंग स्टेशन ये सब कुछ वहाँ पर लिखा हुआ होता है, ठीक है। तो voter slip जो है इसको भी आप यहाँ से डाउनलोड कर पाएंगे। तो दोस्तों अगर आपको ये सब जानना है तो मेरे साथ बने रहे और वीडियो को प्लीज़ एंड तक का देखते रहिएगा। तो दोस्तों इसके लिए सबसे पहले आपको करना क्या है, आपको जाना है अपने प्ले स्टोर पर और प्ले स्टोर पर जाके यहाँ पर आप सर्च करेंगे वोटर हेल्पलाइन, ठीक है। सिंपली यहाँ पर आप टाइप करेंगे वोटर हेल्पलाइन, यहाँ पर आपके सामने ये वाला एप्लीकेशन आ जाएगा वोटर हेल्पलाइन। तो इस एप्लीकेशन को अपने फ़ोन पर इंस्टॉल करना है। जैसे कि इसको मैं पहले से इंस्टॉल करके रखा हूँ तो मैं यहाँ से ओपन कर लेता हूँ। जैसे अब इस एप्लीकेशन को ओपन करेंगे तो यहाँ पर आपके सामने ये पेज आएगा। यहाँ पर आप I agree पर टिक लगाएंगे, यहाँ पर आप नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर आपको लैंग्वेज सिलेक्ट करने के लिए बोलेगा तो यहाँ पर आप लैंग्वेज सिलेक्ट करेंगे। उसके बाद में गेट स्टार्टेड पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर दोस्तों आपको देखने को मिलेगा search your name in electoral roll, ठीक है। तो यहाँ पर आपको क्लिक करना है और यहाँ पर आपके सामने चार ऑप्शन आएगा, जैसे कि search by barcode, search by QR code और सर्च बाय डिटेल्स और सर्च बाय इपिक नंबर, ठीक है। तो यहाँ पर आप चार तरीके से कोई भी voter id card को चेक कर सकती हैं। तो सबसे सिंपल मैं समझता हूँ कि इपिक नंबर से, ठीक है। तो यहाँ पर मैं चौथा वाला इपिक जो है इसको सिलेक्ट करता हूँ और उसके बाद में हर voter id card का एक इपिक नंबर होता है, जैसे कि यहाँ पर आप स्क्रीन पर देख पा रही है। ये जो आपको इपिक नंबर देखने को मिल रहा है इस नंबर को यहाँ पर आपको टाइप करना है। अगर आप चाहें तो क्यूआर कोड, बार कोड या तो पूरी डिटेल्स डालकर आप उसको चेक कर सकते हैं, बट सबसे इजी ये है, ठीक है। तो यहाँ पर मैं एक voter id card का इपिक नंबर डाल देता हूँ। यहाँ पर मैंने इपिक नंबर डाल दिया। यहाँ पर मैं सर्च पर क्लिक करता हूँ और यहाँ पर दोस्तों आप देख पा रहे हैं, यहाँ पर मैंने अभी जो इपिक नंबर डाला है इसका कंप्लीट डिटेल्स मेरे सामने आ चुका है, जैसे कि name, age, gender, parent, assembly, district, state, part number, part name, serial number और यहाँ पर पोलिंग स्टेशन, यानी कि कंप्लीट डिटेल्स यहाँ पर मेरे सामने आ चुका है। तो इस तरीके से आप चेक कर सकते हैं किसी भी voter id card जो है ये किसके नाम पर है, कहाँ पर इसका एड्रेस है, कंप्लीट डिटेल्स चेक कर सकते हैं। उसके बाद में अगर आपको ये स्लिप को डाउनलोड करना है, यानी कि मान लीजिए आपको वोट डालने जाना है तो इस स्लिप की आपको ज़रूरत पड़ेगी, क्योंकि यहाँ पर आपका part number, part name, serial number और पोलिंग स्टेशन यहाँ पर आपको देखने को मिलता है। तो वोट डालने के समय इस स्लिप की आपको ज़रूरत पड़ेगी, तो इसको डाउनलोड करने के लिए यहाँ पर आप क्लिक करेंगे और यहाँ पर ये जो स्लिप है ये डाउनलोड हो चुका है, ठीक है। उसके बाद में आप इसको प्रिंट आउट करके या तो आप अपने मोबाइल पर लेके जा सकती हैं और यहाँ पर जाके आप दिखा सकती हैं और आप वोट डाल सकती हैं, ठीक है।